Hello friend, foundations of R software के कोर्स में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आपको याद होगा कि पिछले कई लेक्चर्स में हमने डेटा फ्रेम के बारे में बात करी और डेटा फ्रेम से संबंधित हमारे जो छोटे-छोटे ऑपरेशंस होते हैं उनको समझने की कोशिश करी है। तो आज भी हम उन्हीं टॉपिक्स को आगे बढ़ाएंगे और हम साथ में हमारे डेटा फ्रेम से संबंधित कुछ और जो ऑपरेशंस होते हैं उनको हम समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए हम उन ऑपरेशन को समझते हैं और कुछ उदाहरण लेते हैं। और साथ में आपको याद होगा कि हमने पिछले लेक्चर्स में जो भी अपने उदाहरण लिए हैं वह इस आर सॉफ्टवेयर के अंदर जो मास पैकेज है, मास पैकेज के अंदर पेंटर्स नाम का जो डेटा सेट है उसके ऊपर लिए हैं। तो आज भी हम उसी पैकेज को यूज़ करेंगे और अपने उदाहरण के द्वारा आपको इन कॉन्सेप्ट को समझाने की कोशिश करेंगे। तो चलिए हम इस लेक्चर को आरंभ करते हैं। तो जैसे देखिए, पहले हम अपना जो होमवर्क है उसको कर लेते हैं कि हमको चूँकि अपना पेंटर्स डेटा सेट को यूज़ करना है तो हमने यहाँ पे अपना कमांड यूज़ कर लिया लाइब्रेरी मास, और यहाँ पे जो आपका डेटा सेट है पेंटर्स उसको आप अगर देखेंगे तो इस प्रकार का है। यहाँ पे कई सारे वेरिएबल्स हैं, composition, drawing, colour, expression, school इत्यादि। और इसमें यहाँ पर आपको भिन्न-भिन्न प्रकार के जो हमारे अलग-अलग पेंटर्स हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है और उनसे संबंधित जो भी वैल्यूज़ हैं या जो करेक्टर्स हैं वो इस डेटा सेट में दिए गए हैं। ओके, तो और देखिए ये इसका स्क्रीनशॉट है डेटा सेट का। आप अगर देखना चाहें तो इस प्रकार से आपको डेटा सेट दिखाई देगा। ओके, अब हम आपको एक काम यहाँ पे करके दिखाते हैं और ये काम आपको याद है हमारे जो पिछले लेक्चर में हमने बात करी थी उससे संबंधित है। आपको याद होगा कि पिछले लेक्चर्स में मैंने आपको ये बताया था कि अगर आप किसी डेटा फ्रेम से किसी वेरिएबल को एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं या उसको बाहर निकालना चाहते हैं या कोई भी वेरिएबल के अंदर कोई इंफॉर्मेशन अगर है उसको आप अगर बाहर निकालना चाहते हैं तो उसका हमारा कमांड होता है कि आप अपने इस डेटा फ्रेम का नाम लिखते हैं और इसके बाद डॉलर साइन लगा करके अपने इस वेरिएबल का नाम लिखते हैं। और इसके बाद ये जो भी आपका एक वेरिएबल आता है इसके ऊपर आप कोई भी अपना जो फंक्शन है आप उसको यूज़ कर सकते हैं कि आपको समरी है, सम है, मीन है इत्यादि जो भी करना है आप उसको आराम से निकाल सकते हैं। तो जैसा कि हमने आपको उदाहरण के लिए पिछले लेक्चर में दिखाया था कि आपके इस पेंटर डेटा सेट में एक हमारा वेरिएबल है स्कूल।
तो इस वेरिएबल को बाहर निकालने के लिए हमने यूज़ किया था पेंटर्स डॉलर स्कूल, और इसके बाद में हमने आपको यहाँ पे इसके ऊपर समरी फंक्शन का इस्तेमाल किया, तो किसके द्वारा आपको इस डेटा में जो भी हमारी समराइज वैल्यू होती हैं वो मिल गई थी, राइट। ठीक है, तो हमारा फैक्टर वेरिएबल, इसलिए यहाँ पे इस प्रकार की इंफॉर्मेशन मिली। और अगर हम कोई अपना एक न्यूमेरिकल वेक्टर लेंगे तो उसके अंदर हमको उसका मीन, फर्स्ट क्वार्टाइल, दूसरा क्वार्टाइल, तीसरा क्वार्टाइल, चौथा क्वार्टाइल इत्यादि मिनिमम मैक्सिमम के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो अब हम यहाँ पे जो आपको ये दिखाना चाहते हैं कि जब भी आप कभी अपने डेटा फ्रेम से किसी वेरिएबल को एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको उस डेटा फ्रेम का नाम और साथ में उस वेरिएबल का नाम लिखना पड़ता है और दोनों को डॉलर साइन से ज्वाइन करना पड़ता है। अब हम आपको यहाँ पे एक और तरीका बताते हैं जिसके द्वारा आपको ये जो डेटा फ्रेम का नाम और डॉलर साइन, जैसे यहाँ लिखा हुआ है पेंटर्स डॉलर, ये आपको बार-बार नहीं लिखना पड़ेगा। और जो भी हमारे उस डेटा फ्रेम में जो भी वेरिएबल्स हैं जो हमारे कॉलम नेम्स में दिए हुए हैं, उनको इस्तेमाल करके आप उनको डायरेक्ट आप उसके ऊपर अपने फंक्शन को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस प्रकार का कार्य आपका वहाँ पे बहुत सुविधाजनक होता है कि आप कोई डेटा फ्रेम पर काम कर रहे हैं और आपको कुछ लंबे समय तक उसके अंदर वेरिएबल्स के अंदर डिफरेंट तरीके के ऑपरेशंस करने हैं, तो ये आपको थोड़ा सा सुविधाजनक हो जाएगा, राइट। तो इस कार्य को करने के लिए हमारा जो सबसे पहला स्टेप होता है कि हमको अपने डेटा फ्रेम को अटैच करना होता है और उसके लिए हम कमांड यूज़ करते हैं attach, A double T A C H, right. Attach का मतलब क्या होता है? जोड़ना, संबंधित करना। तो हम क्या करेंगे, इस अटैच कमांड को लिखेंगे और इसमें इसका जो पैरेंथेसिस है इसके अंदर अपने हम डेटा फ्रेम का नाम लिख देंगे। और इसके बाद जो भी हम वेरिएबल को इस्तेमाल करना चाहते हैं या जिस वेरिएबल को डेटा फ्रेम से बाहर निकालना चाहते हैं, हमको सिर्फ उसका जो वेरिएबल नेम ही देना होगा, राइट। तो जैसे कि अगर हम कहें कि जो भी हमारा पेंटर्स डेटा सेट है, इसमें से हम बार-बार पेंटर्स डॉलर जो लिखते हैं ये हम उसको बार-बार नहीं लिखना पड़ेगा, राइट। तो देखिए हम आपको उदाहरण के द्वारा बताते हैं। जैसे कि सबसे पहले मैंने कर दिया अटैच पेंटर्स, तो अब इसके बाद हमारा जो डेटा सेट है हमारा अटैच हो गया। इसके बाद हम अपने कोई भी वेरिएबल को, किसी वेरिएबल को उसका जो नाम है, जैसे composition, drawing, colour, expression, school, इसके द्वारा हम उसको यहाँ पे डायरेक्ट लिख सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको देखिए अभी बताया कि यहाँ पर अगर आपको स्कूल वेरिएबल है, इसका अगर आपको इसके ऊपर अगर आपको अपने समरी कमांड को यूज़ करना है तो देखिए आप उसको यहाँ पे खाली समरी और पैरेंथेसिस में स्कूल लिख सकते हो। और जबकि आपको पहले अगर याद अगर हो तो आपने यहाँ पे पूरा पूरा पेंटर्स डॉलर स्कूल लिखा था और जो आपको वही आउटकम जो आपको पहले मिला था वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। उसी प्रकार से आप अगर कोई भी अगर अपना एक न्यूमेरिक वेरिएबल लेते हैं, जैसे इसमें कंपोजिशन है, उसके अंदर कुछ नंबर दिए हुए हैं, उसके ऊपर आप अगर समरी कमांड को इस्तेमाल करेंगे तो आपको यहाँ पे पेंटर्स डॉलर कंपोजिशन नहीं लिखना पड़ेगा, सिर्फ आपको खाली कंपोजिशन लिखना पड़ेगा। उसी प्रकार से जिस प्रकार से उस वेरिएबल का नाम उस डेटा फ्रेम में दिया हुआ है। और इसके बाद आप अगर देखेंगे तो आपको इसकी minimum value, first quartile, second quartile अर्थात median, mean, third quartile, maximum की वैल्यू यहाँ पर मिल जाएंगी। तो दोनों में खाली इतना ही फ़र्क है कि आपको जो बार बार डेटा फ्रेम का नाम और डॉलर साइन का इस्तेमाल बार बार करना पड़ता था, उससे आपको यहाँ पे कुछ समय के लिए मुक्ति मिल जाएगी, राइट। और उसके बाद में जब आप अपना कार्य समाप्त कर लेते हैं तो अपने इस डेटा फ्रेम को जिसको आपने अटैच किया था उसको आपको डिटैच भी करना पड़ेगा। और उसका कमांड हमारा होता है D E T A C H और पैरेंथेसिस में हम अपना डेटा फ्रेम उसका नाम लिख देंगे। और जब अगर आपने इस कमांड को यूज़ कर लिया है उसके बाद में आपको फिर से आप अगर वेरिएबल को कॉल करना चाहते हैं तो उसमें आपको पेंटर्स डॉलर को लिखना पड़ेगा, राइट। जैसे देखिए हम आपको उदाहरण के द्वारा दिखाते हैं कि मैंने आर कंसोल में यूज़ किया डिटैच पेंटर्स और उसके बाद जब मैंने लिखा समरी स्कूल तो इसने मुझे दे दिया एरर, क्योंकि इसके बाद जब आपने यहाँ पे डिटैच फंक्शन का इस्तेमाल कर लिया है उसके बाद अगर आपने समरी किया है तो आपको यहाँ पे पेंटर्स और डॉलर को साथ में पहले लगाना पड़ेगा, राइट। तो आपको इस तरह का स्क्रीनशॉट मिल जाएगा। तो चलिए ज़रा सा हम इन ऑपरेशन को यहाँ पे करते हैं और देखते हैं कि ये किस प्रकार से कार्य करते हैं ये, राइट। तो चलिए हम अपने आर सॉफ्टवेयर में आते हैं और सबसे पहले हम अपना जो लाइब्रेरी है मास उसको अपलोड कर लेते हैं। तो देखिए ये आपकी लाइब्रेरी हो गई और इसी में आप अगर देखेंगे कि ये आपके देखिए पेंटर्स हैं, तो देखिए ये आपका पेंटर्स पर डेटा आ गया। अब यहाँ पे आप अगर देखिए तो कंपोजिशन है, ये आपका यहाँ पे न्यूमेरिकल वैल्यूज़ दी हुई है और अगर स्कूल अगर है तो यहाँ पे आपको देखिए ए बी सी डी करके फैक्टर वेरिएबल दिए हुए हैं। अब इसी में से अगर आपको मान लीजिए यहाँ पर आपको समरी कमांड अगर लगाना अगर है तो आपने देखा कि आपने को समरी के लिए आपको सबसे पहले पेंटर्स को टाइप करना पड़ेगा, उसके बाद डॉलर साइन और उसके बाद में स्कूल लिखना पड़ेगा, राइट। और फिर आप देखेंगे कि आपको इस तरह का वैल्यू यहाँ पर आ गई, राइट। उसी उसी के बाद अगर आप अगर अपनी ड्राइंग को भी आप अगर देखना चाहते हैं और अगर आप समरी कमांड की जगह आप अगर मान लीजिए कि आप इसका मीन निकालना चाहते हैं तो मीन आपको लिखना पड़ेगा पेंटर्स डॉलर और उसके बाद में वेरिएबल का नेम। तो देखिए आपको यहाँ पर ये वैल्यू मिल जाएगी। ओके, तो चलिए ये वाला जो हमारा आउटकम है इसको ज़रा मैं आपको इसी स्क्रीन पे मैं लिख लेता हूँ फिर से। अब देखिए मैंने यहाँ पे अटैच किया, अटैच पेंटर्स, और इसके बाद में देखिए अटैच हो गया। और फिर से देखिए मैंने यहाँ पे अपना समरी कमांड लगाया काहे के ऊपर, स्कूल के ऊपर। तो देखिए आपको मिल गया उत्तर ये। और जब मैंने इसी प्रकार से मैंने निकाला मीन, मीन ऑफ कहाँ का, ड्राइंग का, तो देखिए क्या वैल्यू आ गई, ये वैल्यू आ गई। तो आपने देखा कि देखिए जहाँ पे आपने लिखा था समरी पेंटर्स डॉलर स्कूल और यहाँ पे आपने लिखा है सिर्फ खाली समरी स्कूल लिखे, दोनों का आउटकम देखिए आपका सेम आया है। और उसी प्रकार से जब आपने यहाँ पे मीन पेंटर्स डॉलर ड्राइंग लिखा था और यहाँ पे आपने खाली मीन ड्राइंग लिखा है तो भी आपको उत्तर देखिए सेम ही आया है। अब इसमें से हम एक काम करते हैं, हम इसको यहाँ से डिटैच करते हैं। तो पेंटर्स, तो आप देखिए ये डिटैच हो गया। अब इसके बाद अगर हम यहाँ पर मीन ड्राइंग देंगे तो ये कह देगा कि इसमें से एरर, मतलब कि ये इसमें से कार्य नहीं करेगा। और इसी प्रकार से अगर हम यहाँ पे अपना समरी स्कूल देंगे तो भी ये कह देगा कि यहाँ पे एरर है, राइट। तो आपने देखा कि जब आपने अपने इस डेटा फ्रेम को अटैच की जगह डिटैच कर दिया तो उसके बाद में ये फिर जो हमारे वेरिएबल्स के नाम हैं वो काम नहीं कर रहे हैं, लेकिन आपको साथ में डेटा फ्रेम का नाम और डॉलर को लगाना पड़ेगा, राइट। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और हम आपको एक और कमांड के बारे में बात करते हैं। अब यहाँ पे हम बात करने जा रहे हैं सबसेट कमांड की। तो यह हमारे पास भिन्न-भिन्न तरह के ऑपरेशंस होते हैं जो हम अपने स्प्रेडशीट में और डेटा फाइल में करते हैं। और उसमें से हम क्या करते हैं कि मुझे जो हमारी डेटा फाइल होती है उसमें इस प्रकार से वैल्यू हमारी अरेंज होती है रो कॉलम्स में, और उसमें से हम किसी एक छोटे से डेटा सेट को जो हमारे किसी कंडीशन पर बेस्ड होता है उसको हम बाहर निकालना चाहते हैं। तो बेसिकली हम क्या करना चाहते हैं कि हम अपने डेटा फ्रेम से एक सबसेट बाहर निकालना चाहते हैं। तो अपने किसी डेटा फ्रेम का सबसेट बाहर निकालने के लिए हमारा कमांड होता है S U B S E T. अब इसके बाद में ये एक सवाल आता है कि इसको इस्तेमाल किस प्रकार से किया जाए। तो कैसा कि अगर मुझे मान लीजिए कि अपने इस पेंटर्स डेटा सेट में उन पेंटर्स के या उस डेटा को बाहर निकालना है जहां पर हमारा आता है स्कूल इक्वल टू एफ। ये देखिए इसका क्या मतलब होता है, पहले मैं ज़रा आपको इसको आर सॉफ्टवेयर में करके दिखा देता हूँ एक बार कि ये क्या चीज़ है, ये मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। तो आपने देखा था कि ये देखिए आपका पेंटर्स का ये डेटा सेट होता है, राइट। और चलिए मैं इसका यहाँ पे फ़ोन साइज़ कम कर लेता हूँ, राइट। तो देखिए ये जो पेंटर्स का डेटा सेट होता है, देखिए इसमें से क्या है, ये यहाँ पर स्कूल के नाम लिखे हुए हैं और स्कूल में आप देखेंगे कि यहाँ पर आपका ये, ये जो डेटा सेट है, देखिए यहाँ पे अंतिम कॉलम में लिखा हुआ है एफ। इसका मतलब कि ये जो हमारा पूरे पूरे डेटा फ्रेम का वो वाला हिस्सा है जहाँ पर हमारे पेंटर्स का स्कूल है एफ, हम इसको खाली बाहर निकालना चाहते हैं। तो ज़रा इसका नाम देखिए क्या है, ड्यूरर, हॉलबाइन, पॉर्बस और वान लेडेन।
तो इसको बाहर निकालने के लिए हम क्या करेंगे, हम अपना ये जो सबसेट कमांड है हम इसको इस्तेमाल करने की कोशिश करेंगे। तो हमने सबसे पहले लिख दिया subset S U B S E T, सब कुछ लोअर केस अल्फ़ाबेट्स में। उसके बाद में लिख दिया पेंटर जो हमारे डेटा फ्रेम का नाम है, और साथ में इसके बाद कॉमा लगा करके मैंने जो कंडीशन है उसको लिख दिया। तो हमारी कंडीशन क्या है कि जो स्कूल है, जो भी हमारा वेरिएबल का नाम है, इसकी एग्जैक्ट वैल्यू क्या होनी चाहिए, ये मैंने यहाँ पे डबल इक्वलिटी साइन लिखा, जिसका मतलब होता है कि लॉजिकल इक्वलिटी। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे हमारा स्कूल का नाम कैपिटल एफ होना चाहिए, तो इसको मैंने कोट्स में दे दिया, राइट। अब इसको जब आप एग्जीक्यूट करेंगे तो देखिए आपको इस प्रकार का आउटकम मिल जाएगा। तो देखिए आपको वही जो पेंटर्स हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन बाहर आ गई कि इस पूरे डेटा सेट में ये हमारे ड्यूरर, हॉलबाइन, पॉर्बस और वान लेडर हमारे चार ऐसे पेंटर्स हैं जिनका स्कूल हमारा क्या है, एफ, राइट। इसी कार्य को करने के लिए हमारे पास एक और भी तरीका होता है। आपको याद होगा हमने एक बार बात करी थी, अगर हमारा कोई डेटा वेक्टर है एक्स, उसके अंदर हमको कोई अगर ऐसी वैल्यूज हमको निकालनी है जहाँ पर वैल्यूज़ हमारी पाँच के बराबर आती हैं, तो हम इसको जब करेंगे तो क्या होगा कि एक्स डेटा वेक्टर में जो भी हमारी वैल्यूज़ होंगी, जहाँ जहाँ पर पाँच होगा वहाँ पर हमारा ट्रू और जहाँ पे पाँच नहीं होगा वहाँ पे हमारा फॉल्स आ जाएगा। और उसके बाद में हम यूज़ करते हैं कि एक्स जैसे एक्स इस डेटा वेक्टर के बाद हम इसको स्क्वायर ब्रैकेट में लिख देते हैं, जिसमें होता है कि हमको x की वो वाली वैल्यू चाहिए जिसके लिए हमारे डेटा वेक्टर में x की वैल्यू पाँच के बराबर है, राइट। तो उसी प्रकार का ये भी हमारा एक कमांड है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं कि इस जो कार्य मैंने भी किया है कि अपने डेटा फ्रेम से उन पेंटर्स का डेटा बाहर निकालना है जिनका स्कूल है एफ। तो मैंने यहाँ पे लिखा पेंटर्स और फिर डबल स्क्वायर ब्रैकेट में लिख दिया स्कूल डबल कोट्स में जो हमारा वेरिएबल का नाम है, और यहाँ फिर हमने लॉजिकल इक्वलिटी करके कर दिया कैपिटल एफ डबल कोट्स में क्योंकि ये भी हमारा कैरेक्टर है। और उसके बाद में मैंने यहाँ पर लिख दिया ये पेंटर्स और इसको मैंने स्क्वायर ब्रैकेट में बंद कर दिया। तो ये मुझे क्या दे देगा, यह इस पेंटर्स डेटा सेट में जहाँ जहाँ पर हमारा स्कूल की वैल्यू एफ है वह मुझको उस वेरिएबल्स के करस्पॉन्डिंग उन वैल्यूज़ को बाहर निकाल देगा। और आप देखेंगे कि आपको फिर से यहाँ पे यही डेटा सेट मिल गया जहाँ पे स्कूल की वैल्यू आ रही है आपकी एफ, और यही चार पेंटर हैं जिसका डेटा आया था। देखिए ये आपका स्क्रीनशॉट भी है। तो चलिए ज़रा सा हम इसको यहाँ पर आर सॉफ्टवेयर में करके आपको दिखाएंगे, लेकिन चलिए आपको हम एक और उदाहरण दे देते हैं कि इसी उदाहरण में से अगर हम देखें कि इसी डेटा फ्रेम में से अगर मुझको एक ऐसा डेटा सेट निकालना है जहाँ पे कंपोजिशन की जो वैल्यू है वो हमारी छः से छोटी या बराबर है, तो उसमें से क्या होगा, आपने देखा था कि जो आपका डेटा सेट है उसमें से एक वेरिएबल है कंपोजिशन। तो यहाँ पर देखिए इसकी न्यूमेरिकल वैल्यू दी है, तो ये मुझको एक ऐसा सबसेट निकाल देगा जहाँ जहाँ पर कंपोजिशन की वैल्यू हमारी छः से छोटी या बराबर है। तो इस प्रकार के हम अपने भिन्न भिन्न तरह के ऑपरेशंस कर सकते हैं। और चलिए हम आपको ये वाले ऑपरेशन अपने आर सॉफ्टवेयर में करके दिखाते हैं, राइट। तो पहली बात तो देखिए यही है कि मैं आपको ये वाला दिखा दूँ कि जो मैंने आपको अभी ये एफ़ का दिखाया है, इसी चीज़ को मैं आपको सबसेट निकाल के दिखाता हूँ। तो देखिए आपने कह दिया सबसेट पेंटर्स और स्कूल इक्वल टू एफ, तो आपको देखिए यही डेटा सेट आपको बाहर मिल गया। इसी में आप अगर मान लीजिए आप, आप अगर यहाँ पे कर देते हैं स्कूल इक्वल टू ए, तो देखिए आपको इस प्रकार का डेटा सेट मिल गया जहाँ पे आपके ये स्कूल की वैल्यू थी आपकी ए। और इसी में आप अगर अपने इस और जो आपका एक ऑल्टरनेटिव कमांड था इसको भी आप अगर करना अगर चाहेंगे अगर, तो इसको भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं और ये भी देखिए आपको वही आउटकम देगा जो आपने पहले लिया था, राइट। तो अब इसी में आपको मैं मैं ऐसा भी करके दिखाता हूँ कि जैसे कि अगर हम कहें कि हमको एक ऐसी वैल्यू निकालनी है यहाँ पर जहाँ पर मान लीजिए कि जो ड्राइंग की वैल्यू हमारी है वो हमारी दस से कम है, टेन से कम है, तो मैंने कर दिया ड्राइंग और यहाँ पे कर दिया लेस देन टेन। तो देखिए ये मुझे उसने दी, ये जो ड्राइंग का वेरिएबल था इसमें से इसने हमको सारी सारी ये जो वैल्यूज़ हैं यहाँ पे दी दी, तो ये इसका सबसेट आ गया। उसी तरीके से आप अगर करना चाहें कि हमको यहाँ पे ऐसी वैल्यू चाहिए ड्राइंग की जहाँ पे ड्राइंग की वैल्यू दस से ज़्यादा है, तो देखिए इस तरह का डेटा आपका आ गया इत्यादि, राइट। उसी प्रकार से आप भिन्न भिन्न तरह के ऑपरेशंस ले सकते हैं और आप इनको एग्जीक्यूट कर सकते हैं, ओके। इसके बाद में हम आपको यहाँ पर एक और कार्य करके दिखाना चाहते हैं आ, कि जहाँ पर हम अपने इस डेटा फ्रेम से कुछ ऐसे कॉलम्स हैं जिनको हम बाहर हटा देना चाहते हैं, राइट, तो उनको किस प्रकार से किया जाए, राइट। तो इस कार्य को करने के लिए हमारे पास एक कमांड होता है select, S E L E C T, और इस कमांड को हम अपने इस सबसेट कमांड के साथ में यूज़ करते हैं, राइट। तो अब इसमें से ये जो सेलेक्ट कमांड होता है इसके द्वारा हम इसमें जो हमारे कॉलम नंबर्स हैं उनकी संख्या देने की कोशिश करते हैं। तो कैसा, मैंने कहा कि मुझको एक ऐसा सबसेट चाहिए इस पेंटर डेटा फ्रेम में से जहाँ पर स्कूल की वैल्यू हमारी आती है एफ और साथ में हमारा जो तीसरा और पांचवा कॉलम है उसको हटा दिया जाए। तो तीसरे और पांचवें कॉलम को हटाने के लिए मैंने यहाँ पे लिख दिया माइनस थ्री और यहाँ पे कर दिया माइनस पाँच। इसके बाद में अब आपको देखिए यहाँ पर जो भी डेटा सेट मिलेगा इसमें से जो आपका तीसरा और पांचवा कॉलम में जो भी डेटा सेट है वो आपको यहाँ पे हट जाएगा और जो भी बाकी आपके जो भी कॉलम्स थे वो आपके यहाँ पर आ जाएंगे। तो इसने आपको, आप अगर कंपेयर करिए अगर, तो पिछले वाले स्लाइड में इसने आपको जो डेटा सेट दिया था वहाँ पे देखिए ये था आपका कंपोजिशन था आपका कॉलम नंबर वन, ड्राइंग था आपका कॉलम नंबर टू और कलर था आपका कॉलम नंबर थ्री, एक्सप्रेशन था आपका कॉलम नंबर फोर और स्कूल था आपका कॉलम नंबर फाइव। तो इसमें से देखिए कलर और स्कूल जो आपके तीसरे और पांचवें कॉलम से इसका डेटा हटा दिया और इसने आपको कंपोजिशन, ड्राइंग और एक्सप्रेशन इसका डेटा देखिए यहाँ पर दे दिया। तो आपका कंपोजिशन, ड्राइंग और एक्सप्रेशन देखिए यहाँ पर आ गया, राइट। तो आप इस डेटा सेट को कहीं पर आप स्टोर भी कर सकते हैं और इसके बाद में आप अपने जो भी ऑपरेशंस होते हैं डेटा सेट के आप उसको उसमें लगा भी सकते हैं। तो चलिए ये वाला भी ऑपरेशन हम आपको आपके आर कंसोल में करके दिखा देते हैं। तो और अगर आप इसी अगर को ऑप्शन को हटा देते हैं यहाँ, यहाँ पे अगर, तो देखिए आपको ये पांचों कॉलम्स मिल जाएंगे, राइट। इसी प्रकार से आप इसको कार्य को कर सकते हैं। तो चलिए अब इसके बाद में हम आपको एक और कमांड के बारे में बताते हैं जहाँ पर हम स्प्लिट कमांड की बात करते हैं। और इस स्प्लिट कमांड में क्या है आ, कि जिस प्रकार से हमारा कोई भी एक डेटा सेट होता है उस डेटा सेट में हमारे पास आ, बहुत सारी वैल्यूज़ होती हैं और उसको हम किसी पर्टिकुलर वैल्यू के रिस्पेक्ट में उसको हम स्प्लिट करना चाहते हैं। और यूजुअली जो हम स्प्लिट करते हैं, हम कोशिश करते हैं कि हमारा कोई फैक्टर वेरिएबल के द्वारा अगर स्प्लिटिंग हो रही है तो वो अच्छा होना चाहिए। तो ये स्प्लिटिंग का क्या मतलब होता है, चलिए आपको हम पहले ज़रा सा अपने इस डेटा सेट में दिखा दें आपको हम, राइट। जैसे कि आप अगर इस पेंटर्स डेटा सेट की बात अगर करते हैं तो आप अगर ध्यान देंगे, देखिए ये आप जो अंतिम कॉलम पे ध्यान दीजिए जहाँ पे लिखा है स्कूल, तो देखिए यहाँ से यहाँ तक का डेटा में स्कूल का है नाम ए, उसके बाद में स्कूल का नाम है बी, उसके बाद में स्कूल का नाम है सी, और उसके बाद में स्कूल का नाम देखिए है डी, और उसके बाद में स्कूल का नाम है यहाँ पर ई, और उसके बाद में स्कूल का नाम है एफ, ये देखिए यहाँ से, और उसके बाद में स्कूल का नाम आपका है यहाँ पे है जी यहाँ तक का, और उसके बाद में स्कूल का नाम है यहाँ पर एच। तो अब आप देखेंगे कि हम क्या चाहते हैं कि ये जहाँ जहाँ पे हमारा जो ए का स्कूल है ये हमारा डेटा अलग आ जाए, जो हमारा बी का स्कूल है उसका हमारा डेटा अलग आ जाए इत्यादि। आपको इस प्रकार के यहाँ पर ऑपरेशंस करने हैं।
तो बेसिकली आप क्या चाहते हो कि जो आपका डेटा सेट यहाँ पर दिया हुआ है, ये एक बहुत बड़े साइज़ का डेटा सेट है, यहाँ पे स्कूल दिया हुआ है, जैसे ए फिर बी, तो ये यहाँ पर हमारा पार्टीशन हो जाए, स्प्लिट हो जाए। तो इस कार्य को कैसे किया जाए? तो स्प्लिट करने के लिए आपको जो कमांड होता है वो होता है S P L I T, S P L I T और साथ में हम पैरेंथेसिस में ब्रैकेट के अंदर लिख देंगे अपना डेटा फ्रेम का नाम पेंटर्स और कॉमा करके जिस वेरिएबल के द्वारा हम इस पार्टीशन को करना चाहते हैं उसके बारे में हम यहाँ पर लिख देंगे, राइट। तो आप अगर देखने की कोशिश करें तो इसका जो भी आउटपुट आएगा थोड़ा सा लंबा आएगा, इसलिए मैंने उसको यहाँ पे एक इस वेरिएबल के अंदर स्टोर कर लिया है और उसका नाम दे दिया स्प्लिटेड। अब हम ज़रा सा इस स्प्लिटेड आउटकम को देखने की कोशिश करते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये सारे के सारे स्कूल आ गए ए, और यहाँ पे लिखा हुआ है डॉलर ए, अर्थात इसने यहाँ पर जहाँ पे स्कूल की वैल्यू आ रही थी ए, इसने उसको यहाँ पर एक जगह पे इकट्ठा कर दिया। उसके बाद में उसने अगला स्प्लिट कर दिया जहाँ पर स्कूल की वैल्यू आ रही थी बी, और इसको उसने यहाँ पे डॉलर बी से दिखा दिया। और उसके बाद ये आगे कंटिन्यू करता जाएगा। फिर उसने स्कूल सी को लिया और साथ में उसने उसको डॉलर से यहाँ पे दिखा दिया कि ये हमारा ये वाला हिस्सा है। उसके बाद में देखिए अगला भी लिखा हुआ है डॉलर डी, और उसमें उसने दिखा दिया कि ये स्कूल में ये जो हमारा डी है ये यहाँ पर आ रहा है। उसके बाद में हमारा जो स्कूल है हमारा ई है, इसको उसने डॉलर ई से दिखा दिया। उसके बाद में जो हमारा स्कूल है एफ, इसको उसने डॉलर एफ से दिखा दिया। और उसी प्रकार से उसने जो हमारे जी और एच के स्कूल थे उसको भी उसने देखिए डॉलर जी और डॉलर एच के द्वारा यहाँ पर दिखा दिए। तो देखा कि आपने देखा कि यहाँ पर इसकी एक पार्टीशनिंग हो गई, उसी प्रकार से आप देखिए यहाँ पर एक आपकी पार्टीशनिंग हो गई, उसी प्रकार से यहाँ पर एक पार्टीशन हो गई एंड सो ऑन। तो और इसी कार को आप अगर यहाँ पे आप इसके स्क्रीनशॉट में देखेंगे तो ऐसा दिखाई देगा। देखिए ये आपको देखिए है ए, यहाँ तक हो गया ए, यहाँ तक हो गया बी, यहाँ तक हो गया सी, फिर हो गया डी, उसके बाद में हो गया ई, उसके बाद में एफ, उसके बाद में जी, उसके बाद में एच। तो इस तरह के इसने आपको यहाँ पर पार्टीशंस कर दी हैं, राइट। और इनकेस अगर आप यहाँ पर अगर ध्यान अगर देंगे कि, कि अगर आपने डेटा सेट को अगर अटैच नहीं किया है तो आपको यहाँ पे पेंटर से डॉलर स्कूल इस्तेमाल करना पड़ेगा, और अगर अटैच किया तो आप यहाँ पे खाली स्कूल को भी यूज़ कर सकते हैं, उसमें तो आपको समस्या ही नहीं है आपके लिए, राइट। तो इस प्रकार के पार्टीशन देखिए यहाँ पर आ जाते हैं। अब सवाल ये होता है कि आपको अगर इसमें से किसी पर्टिकुलर पार्टीशन का डेटा आपको स्टोर करना है और इस बात को वेरीफाई करना है कि जो आपके पार्टीशंस आ रहे हैं ये हैं क्या, क्या यह डेटा फ्रेम है? तो ये दोनों कार्य करने के लिए हम आपको देखिए दिखाते हैं कि अगर आपको अपने किसी पार्टीशन को अगर एक्सेस करना है तो सबसे पहले आप उस पार्टीशन उस वेरिएबल का नाम लिखिए जिसके अंदर आपने पार्टीशन को स्टोर करके रखा हुआ है। कैसे देखिए, मैंने यहाँ पे वेरिएबल का नाम लिया है स्प्लिटेड, और उसके बाद में मैंने जिस पार्टीशन को मुझे एक्सेस करना है उस पार्टीशन का नाम दे दिया। जी, जैसे मैंने आपको दिखाया था डॉलर ए के अंदर स्कूल ए की सारी सारी वैल्यूज़ है, तो इसको मैंने यहाँ पे दे दिया स्प्लिटेड। और उसी प्रकार से ऐसे मैंने अगर हमको इस, इसका जो स्कूल बी के सेक्शन को एक्सेस करना है तो हम कर देंगे स्प्लिटेड बी, स्प्लिटेड सी इत्यादि। उसके बाद में हम इनको एक अलग से डेटा फ्रेम की तरह इस्तेमाल भी कर सकते हैं, और लेकिन उसके पहले हमको ये क्रॉस चेक करना पड़ेगा कि ये जो हमारी पार्टीशनिंग हुई है, जो हमारा स्प्लिट हुआ है, इसके द्वारा जो मुझे डेटा सेट मिला है क्या वह डेटा फ्रेम है। उसको चेक करने के लिए हमारा कमांड है is dot data dot frame, और यहाँ पे आप अगर देखेंगे, आप इसको लिखेंगे यहाँ पे कि स्प्लिटेड डॉलर ए, तो ये आपको दे देगा ट्रू। इसका मतलब कि जो भी आपने स्प्लिटेड वैल्यू निकाली है यह आपका भी एक डेटा फ्रेम है। अब जब भी डेटा फ्रेम आ गया तो उसके ऊपर आप अपने जो भी भिन्न भिन्न ऑपरेशंस हैं आप उनको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ज़रा सा आगे बढ़ने के पहले हम आपको इन ऑप्शंस को यहाँ पर करके दिखाने की कोशिश करते हैं, जिससे कि आपको और भी कॉन्फिडेंस आ जाएगा। तो सबसे पहले चलिए हम अपने इन वैल्यूज़ को स्प्लिट करते हैं, राइट। देखिए, तो हमने लिख दिया स्प्लिट पेंटर्स और उसके बाद में कर दिया पेंटर्स डॉलर स्कूल। अब आप ज़रा सा इसकी वैल्यू देखिए, ये किस प्रकार की आएगी। देखिए कुछ ये वैल्यू ऐसी आ गई, ये देखिए डॉलर ए यहाँ से यहाँ तक की वैल्यूज़ आ गई। फिर डॉलर बी इसके अंदर स्प्लिटेड जो आपका बी के रिस्पेक्ट में हुआ है वो आ गया। उसके बाद है आपका सी, तो स्कूल सी की डिटेल आ गए। फिर है स्कूल डी, डी की डिटेल्स आ गई। उसके बाद में स्कूल ई की डिटेल्स आ गई। फिर स्कूल एफ को आपने डॉलर एफ से दिखा दिया और फिर डॉलर जी से आपने स्कूल जी को दिखा दिया, फिर आपने डॉलर एच द्वारा आपने स्कूल एच को दिखा दिया, राइट। अब इसी में जैसे कि हम आपको पहला तो ये दिखाना चाहेंगे कि अगर आपको मान लीजिए अपने डेटा सेट जहाँ पे आपने स्कूल सी के द्वारा अगर आपने उसको स्टोर किया है, और मैंने एक वेरिएबल ले लिया वैल्यू सी, और यहाँ पर मैंने अपना स्प्लिटेड डॉलर सी जो हमारा स्कूल का नेम है इसको मैंने लिख दिया। तो देखिए इसकी वैल्यू क्या आ जाती है, वैल्यू सी। इसके अंदर हमारा जो भी स्प्लिटिंग हुई है उसको हम यहाँ पर दे देंगे, तो ये वैल्यू हमारा है वैल्यू सी। तो देखिए वैल्यू सी आपका इस प्रकार से आ गया।
तो आप देखेंगे यहाँ पे स्कूल सारे सारे आपके थ्री के बराबर आ गए, राइट। उसी तरीके से आप अगर यहाँ पर अगर वैल्यू डी को भी आप अगर देखना चाहेंगे तो आपका देखिए जो भी आपका ये वैल्यू आ गई, ये देखिए स्प्लिटेड डी की आ गई। उसी प्रकार से आप अगर स्प्लिटेड जी की देखना चाहेंगे तो आपको ये जी की वैल्यू आ गई। तो आप इनको भिन्न भिन्न वेरिएबल्स के अंदर भी आप स्टोर कर सकते हैं। और अगर आपको ये देखना है कि ये जो आपने पार्टीशनिंग करी हुई है ये क्या आपकी डेटा फ्रेम है, तो आपने कर दिया इस डॉट डेटा डॉट फ्रेम और आपने देखा कि ये आपका डेटा फ्रेम आ गया। उसी तरीके से आप अगर जो आपका ए है, जो आपका बी है, डॉलर बी डॉलर सी, आप कोई भी देखेंगे आप अगर, तो आपको ये देखिए डेटा फ्रेम होगा। तो अब जब ये डेटा फ्रेम है तो इसके ऊपर आप अपने कोई भी ऑपरेशंस को कर सकते हैं, राइट। तो आपने देखा कि अब आपने ये जो भी स्प्लिटिंग करी है इसके अंदर भी जो आपकी डेटा वैल्यूज़ आ रही हैं वो भी एक डेटा फ्रेम के फॉर्मेट में है। और इसके बाद फिर हम आपको जो भी हमने उस डेटा फ्रेम के भिन्न भिन्न जो कमांड्स पहले पढ़ के रखे हुए हैं, हम उन सभी को यहाँ पर बहुत आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं और उसके ऊपर हम अपने जो भी डिफरेंट ऑपरेशंस हैं उनको हम लगा सकते हैं। तो अब मैं इस लेक्चर में यहाँ पर रुकता हूँ और मैं आपसे फिर से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अपनी कोई भी जो एक्सेल की फ़ाइल है आप उसको देखने की कोशिश करिए, या आपका कोई स्प्रेडशीट की कोई भी आपके पास है आप उसको देखने की कोशिश करिए और उसमें से आप किन किन प्रकार के ऑपरेशंस करते थे, आप उन ऑपरेशंस को यहाँ पर करने की कोशिश करिए। मैंने यहाँ पे पूरी कोशिश करी है कि जो हमारे कॉमन ऑपरेशंस होते हैं उसके बारे में तो मैं आपको बता दूँ, लेकिन इसके इसके अलावा भी हमारे पास बहुत सारे ऑपरेशंस होते हैं। तो कुछ तो मैं आपको अगले लेक्चर में बताऊंगा, लेकिन बाकी के लिए मैं आपके ऊपर डिपेंड करूंगा। उसके अलावा एक सवाल ये आता है कि मैं आपको बार बार कहता हूँ कि एम एस एक्सेल की फ़ाइल को आप यहाँ पर देखिए। तो हाँ, एक सवाल ये आता है कि एम एस एक्सेल के डेटा को हम आर सॉफ्टवेयर में किस प्रकार से से इंपोर्ट कर सकते हैं, किस प्रकार से रीड कर सकते हैं, उसके बारे में हम अपने अगले लेक्चर के बाद उसको हम समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन अभी तो आप कोई भी डेटा को लेकर के आप खुद भी क्रिएट कर सकते हैं कोई डेटा फ्रेम। तो आप इन चीज़ों की प्रैक्टिस करिए और हम आपको अगले लेक्चर पर मिलने फिर से आएंगे। तब तक के लिए गुड बाय।